हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन पर जियो सिम को एयरटेल में पोर्ट कराने वाले हैं तो आप लोग यहाँ पे ये नहीं जानते हैं कि आपका जो सिम है वो कितने दिन में यहाँ पे पोर्ट हो जाता है। तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पे जियो सिम को एयरटेल में पोर्ट कराने वाले हैं या तो फिर करा चुके हैं तो यहाँ पे आपका जो पोर्टिंग टाइम है वो यहाँ पे चौबीस घंटे का रहता है। बेसिकली चौबीस घंटे चौबीस घंटे के अंदर अगर आप लोग यहाँ पे पोर्ट को बंद कराना चाहते हैं तो करा सकते हैं, बट चौबीस घंटे के बाद आपका जो सिम है वो पूरा पोर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे पोर्ट होने में कम से कम अड़तालीस घंटे का टाइम लगता है। कम से कम आपको दो से तीन दिन का वेट करना पड़ेगा, तब जाके आपका जो सिम है वो जियो से यहाँ पे एयरटेल में यहाँ पे पोर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपको तीन दिन का वेट करना है और अड़तालीस घंटे का वेट कर दीजिए और उसके बाद यहाँ पे वेट करने के बाद तीन दिन का आपको वेट कर लेनी है। जहाँ जिस दिन आपने पोर्ट कराया था उस दिन से लेके आपको तीन दिन यहाँ पे देख लेनी है और यहाँ पे जो है तीन दिन के अंतर्गत में आपका जो सिम है वो पोर्ट हो जाएगा। और अगर बीच में अगर कोई फेस्टिवल वगैरह आ जाती है, यानी कि गवर्नमेंट छुट्टियाँ वगैरह आ जाती है, तब यहाँ पे आपको जो है उसको जो है नहीं गिनना है। ओके, आपके आपको यहाँ पे थ्री बिजनेस डे यानी कि जिस टाइम पे गवर्नमेंट जो भी गवर्नमेंट का काम रहता है वहाँ पे वो खुला हुआ रहता है, तब वही तीन दिन आपको यहाँ पे देखनी है। तो तीन दिन वेट करने के बाद आपका जो नंबर है वो यहाँ पे पोर्ट हो जाता है। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।